पूरा एपिसोड देखने के लिए सुनी लिए वाब डाउनलोड करें यथू, आज अंकल आये हैं क्या? हाँ, वो आज मेरे साथ ही आये थे आज उनकी कोई मीटिंग है नानू की कार भी स्कूल पाकिंग में घड़ी है मतलब वो मीटिंग अभी हो रही है यह थू, चल मेरे साथ जब एक इनसान एक अच्छा पती नहीं बन सकता है तो वो एक अच्छा बाप कैसे बन सकता है अगर इस आदवे के साथ यथार्थ रहा तो उसकी जिंदगी बरबाद हो जाएगी तबाव हो जाएगी तरह दो फीचर फो हिम यह तो अच्छा है मिस्स अकांग्शा बड़ी मुश्किल से सही वक्त पर इनसे बच कर निकल गई है तिक यह बात इनसे हजम नहीं हुई है इसलिए अब मिस्स मानव वाश्पाई अपने बेटे का इस्तमाल करके मिस्स अकांग्शा से रिवेंज लेना चाहते है बदला लेना चाहते है मैं इस फोरुम की एस्टीम्ड लेडी से पूछना चाहता हूँ क्या आप इस बात से सहमत नहीं होंगी कि जब एक बच्चा अपनी मां से दूर हो जाता है तो उस बच्चे के सर से बच्चपन ही चला जाता है और मुझे पुरा यकिन है कि ये एस्टीम्ड स्कूल के बॉर्ड अफ डिरेक्टर्स ऐसा नहीं होने देंगे एक बच्चे के साथ उसकी लाइफ के साथ यतात बाजबाई का सोल गार्डियनशिप उसकी मां मिस अकांकशा को मिलना चाहिए जो की अपने बच्चे का ध्यान रखने के काबिल है लायक है और हक्तार भी वैसे मैंने और बोर्ड मेंबर्स ने अपना डिसीजन ले लिया है लेकिन फिर भी बिना बराबरी का मौका दिये फैसला सुनाना ठिक नहीं होगा अपना पक्ष रखिए मैं समझ रहो कि आप सभी को एक मा का नजरिया तो समझ में आ गया लेकिन आप एक मा या बाप के नजरिये से मत सोचिए बल्कि एक साथ साल के उमर के बच्चे के नजरिये से सोचिए इक ऐसे बच्चे के नजरिये से सोचिए जिसने अपना जनम दिन तो अपने माबाप के साथ मनाया लेकिन अगले दिन जब वो सुपह उठा तो उसकी माँ उसके साथ नहीं थी मौनब मिस्सा कांग्शा वो रातों रात उसे छोड़ के जा चुकी थी बिना कुछ कहे बिना कुछ बताये उस पच्चे की नजरिये से सोचिये जिसकी माँ एक ही रात में उसे चिन दें ममा उस बच्चे की नजरिये से सोचिये जो घर में अबनी मा को ना देकर हर पल हर लमा बेचैन होता रहा बार बार अपनी मा को फोन लगाता रहा ये सोचके की अभी सामने सो उसकी माँ भी फोन उठाईगी और कहीगी की बिठा रुको वही रुको मैं बस अभी आई लिके नुसे सामने से क्या सुनने को मिला वो उस बच्चे की नजरीय से सोची है जिसके डैड़ा को उसे जूट बोलना पड़ा क्योंकि उसमें वो हिम्मत ही नी थी कि वो अपने बच्चे को बता सके कि बेटा आपकी मा किसी और आदमी के लिए आपको और मुझे छोड़कर जा चुकी लेकिन ये बात उसे किसी और से पता चलती है बाभी जी आपको और येटू को छोड़कर चली गई है और वो साथ साल का बच्चा सोचता है मेरे डैड़ा अगर मुझे रोते वे देखेंगे तो वो टूट जाईगा ताना स्पूल आगया हूँ आप में टेंशन मद लेना अब में बड़ा हो गया ओना दादा अब में सब कुछ कर सकता हूँ अकेले इसलिए वो अंदर ही अंदर रोता है आप मुझे बिरा मताई चली गई क्यूंकि वो टूट शुका है तो अब उसके अब उसके शब भी टूटने लगते है वो वह अक लाने लगता है आप में बड़ा हो गया अमा जाजन मुझे निया फून भी गिफ्ट की किया है कहते हैं कि जब चोड लगती है तो सबसे बहले शब मुझे मा निकलता है लिकर उस बच्चे को क्या पता कि उसकी जिंदगी की सबसे बड़ी चोट उसकी मा ही देगी इतना बैट बॉइ है इसकी मम्मा इसको खीनिकल चली गई और फिर एक दिन वो साथ साल का बच्चा है अपने चौटिस साल के बाप के आंसू पोच्टा है और कहता है डैड़ा मैं जानता हूँ मा आप कभी लॉट के बापस नहीं आई इसलिए डैड़ा आज के बाद हम उसके लिए नहीं रोहेंगे डैड़ा हम हम एक दूसरे का साहरा मनेंगे अखांग शाह रिलाक्स यार किये सपना है यस्टे पेशिंट रिलाक्स, स्माइल रिलीव आप लोग भी पेरेंट्स है इसलिए आप लोग जानते हैं माब आपके मन में सोते जाकते अपने बच्चे की भलाई चलती रहती वो सोचते हैं कि हम ऐसा क्या कर दें कि मेरा बच्चा हमेशा आगे रहे मेरा बच्चा हमेशा सेफ रहे अब आपकी हर सांस में अपने बच्चे की बहतरी चुपी होती है मैं भी अलग नहीं हूं मैं भी अपने बच्चे की सिर्फ भलाई चाहता हूं उस पच्चे को अभी तैरना भी नहीं आता और उसे अभी समंदर की घहराई में फैक दिया गया मैं बस उसे तूबने नहीं देना चाहता मुझे बस थोड़ी महुलत दे दीजी कि मैं अपने पच्चे को इस तूफान से बार निकाल सो एक माँ को उसके बच्चे से मिलना चाहिए ज़रूर मिलना चाहिए लेकिन अभी इनकी हर मुलाकात मेरे बच्चे के दिल और धिमाग में सिर्फ जखम देगी और कुछ नहीं सा सर एक भार मेरा बच्चा दुनियादारी समझ जाया उसके बच्चा अपनी माँ से मिलता मुझे कोई अतरास नहीं ही सर मैं जानता हूँ एक वाइफ एक्स वाइफ हो सकती है लेकिन एक मा कभी एक्स मा नहीं होती है मा मा ही रहती है जानता है झाल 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 छुव झाल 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 झाल